आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जैसे अपने whatsApp के अंदर कहीं पर भी आप chatting करते हैं, किसी भी दोस्त से chatting करते हैं तो वहां पे आपका sound problem है आपके whatsApp के अंदर। जैसे आपको पता होगा कि chatting करते वक्त आपको यहाँ पे sound सुनाई देता है। जैसे यहाँ पे कुछ भी आप सेंड करेंगे तो यहाँ पे आपका टुक से एक आवाज सुनाई देता है। अगर उस लंग से यानी कि सामने वाला पर्सन आपको मैसेज सेंड करता है तो दोस्तों उसका भी आवाज यहाँ पे आपको सुनाई देता है और आपको पता चल जाता है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व करना चाहते हैं, आपका sound problem हो चुका है, कोई भी sound यहाँ पे सुनाई नहीं देता है chatting करते वक्त, तो दोस्तों आप क्या करेंगे और कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और chatting की जो यहाँ पे sound होती है उसे कैसे आप इनेबल करेंगे। तो दोस्तों चलो वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, अपने whatsApp को ओपन करना है। जैसे तो अब मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से मैं इस वाले चैट पे क्लिक करता हूं तो यहां पे देखने को मिलेगा मैंने बहुत सारा चैट किया है, बट हमें यहां पे कोई भी नोटिफिकेशन यानी कि यहां पे sound सुनाई नहीं दिया था। जब मैं यहां पे सेंड कर रहा था तब भी और सामने वाला पर्सन सेंड कर रहा था तब भी हमें कुछ भी सुनाई नहीं देता था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करोगे और कैसे sound इनेबल करोगे, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, देखने को मिलेगा आपको थ्री डॉट, आपको उस पर क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको नोटिफिकेशन, आपको इस पे क्लिक करना है। और दोस्तों आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है कन्वर्जन टोन के नाम से। तो ये सेटिंग आपको इसे इनेबल कर देना है अगर आपके मोबाइल फोन के अंदर डिसेबल है तो। इसी से दोस्तों क्या होता है कि play sound for incoming and outgoing message, यानी कि जो मैसेज आता है उसका नोटिफिकेशन और जो मैसेज आप सेंड करते हैं यानी कि आउटगोइंग मैसेज उसका sound यहाँ पे सुनाई देता है। तो आपको इस सेटिंग को इनेबल कर लेना है, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगी और chatting करते वक्त आपका sound यहाँ पे सुनाई देना स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।